गुड मॉनिंग यूट्यूब फैमिली सुबह की नौ बज रहे हैं और अभी हम आए हैं छट पे ये देखो सी यू और दादू प्ले कर रहे हैं से चलाएगी अपनी गाड़ी और दिवाली का टाइम नस्दीक है तो बस घर में चोटे मोटे काम बाहर से कभी कुछ लाना कभी कुछ लाना ये सब चल रहा है अभी लड़ियां लगानी है काफी सारा काम पैंडिंग है बाद में धूपते जो आती हो तो इसलिए अभी सिया क अभी तो जाएगी नीचे अब जारे हैं तो जारे हैं मार्केट और मतला ऐसा कुछ स्पेसिक काम तो नहीं है थोड़ा बहुत छोटा मूटा सबके गर में होता है हमारे गर में भी है वोई सब लेने और एक मेड़ का पैकिट हमारा गलत आ गया था वो भी हमें वापस करना तो जाएदा बाते नहीं करते हैं मुरास्ते में करेंगे अब भी हम पटाफट निकलते हैं तो चलिए मिलते हैं आपसे मार्केट में ओलिव ओलिव हलो हलो को की को की बैठो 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 और कुछ मैगी दूसरे तरफ है यह है मैगी नितिश बिस्किट बटोरने में है यहां से यह हाइडन सेग भी ले लेने है हाइडन सेग बार्द हो रहने तो उसका टेस्ट अपनाच रहने है पूरे साल में सबसे अच्छा टाइम जो लगता है मार्केट का वो है दिवाली का मुझे बचपन से दिवाली का फेस्टिवल सिर्फ इसलिए जादा पसंद है कि इस टाइम पर डेकुरेशन बहुत अच्छी होती है डेकॉर के इतने अच्छी अच्छा आइटम्स मिलते हैं और मार्केट बिल्कुल कलरफुल सी होती है बहुत सारी लाइटनिंग होती है मुझे बड़ा मजा आता है यह है होलसेल शॉप और यहां पे न वो एमपन वागेरा देहलीज वागेरा जो होती है न स्टीकर वाली वो सब मिलती है तो अभी हम वही लेने आएं तो देखते हैं कौन सा डिजाइन वागेरा क्या मिल पाता है वो ले लो पैर रहे हैं ऐसे छोटे वे लोग करें उंदी छिए लोगेरा पाता है यह मैं दोचलिक दोच का वागेरा कि आ जोगाई्य न विखा गाना भासे का लेंगाना अजोग एस दोचेस में पाता है जोड़ पाता ही नहीं है तो यह नहीं है इनके पास डिजाइन इतने सारे हैं कि सेलेक्ट करना मुश्किल हो जा रहा है तो फिर भी हमने दो चाल ले लिए अब बढ़ते हैं आगे और लेनी हैं कुछ सब्जी और फ्रूट्स यह निकाल लो आपर भी हाथ ना जाएंगे पिछट जाएंगे और अब बैक की चेन लगवाने आये हैं सरदार जी से यह कुछ बच्चे डोल बजाके दिवाली का चंदा वगेरा मांगने के लिए आये हैं पर डोल बहुत अच्छा बजा रहे थे यह रैडी हो गई मेरी ठिक्की अब अब न के लिए बनना है गोलकपटे अब अब यह वाण न पूले आले गोलकपटे खाए जा रहे हैं ऐसे कोन काता है भईया पानी निकाल देगा यह नितिश की टिक की भागोरी जारी है गोल गप्पे के बाद लास्ट में पानी पीना तो बनता है अभी फिलाल हम आ गए हैं गर बर अभी सारा काम पूरा नहीं हुआ है अभी शायद फिर से जाएंगे या मेभी शाम को जाएंगे यह जादा तर यहीं पर बैठा रहता है और यह आया है एक मेशो से और जो कि अभी मैंने दो दिन पावले ही प्लेस किया था बटकि काफी जल्दी आ गया इस बड़ शेट नहीं आया तो रटन हो जाएगी खोल गया तो देख लो पिलो कवर तो हमारा उपर डाक शेट भी तो है इसलिए मैंने लाइट मगा इसमें तो और थे ब्राउ ग्रे था ग्रे हमारे पास है पिछली दिवाली वाला मुझे तो सही लगा यह आप बाकी दिवाली वाले दिन में से दिछा के दिखाऊंगी तो फिर आप कमेंट जरूर करिएगा कि आपको कैसा लगा तो लड़ियां हमारी लग चुकी है और अभी हम फिर से जा रहे हैं मार्केट थोड़ा और सामान लेने के लिए उससे पहले हम जाएंगे एटियम यह आ गए एटियम में और अब चलेंगे मार्केट अब जा रहे हैं यह किसा फिसको तक है हम जा रहे मार्केट लड़ियां लेने और क्या लेने स्टीव के लिए स्टीवर लेने वाँ नितिश अभी तक दस दुकानों में लड़ियों का पता गड़ चुके हैं मतलब हमें और भी लड़ियां चाहिए तो कितनी जगरेट ले लिए लड़ियों के बाद अब हम ले रहे हैं कैंडिल वो भी खोली वाली पैकेट वाली नहीं ले रहे हैं क्योंकि वो महंगी बढ़ती हैं यही सही बढ़ती है यह डायलोग मुस्ली सब बोलते हैं कि वापस आजाना वापस कर देना अगर कुछ दिककत लगे तो बट अब कैंडिल वापस करने कौन आएगा यार अब लेने आए हैं शूज तो अभी शूज देखते हैं उन्हें चाहिए भी तो कलर दूसरा पापा की शूज लेने के बाद अब हमाए हैं सिया के लिए देखने क्योंकि हमने दो तींचे के ट्राइ कर रहा बट कहीं इसका साइज ने मिल रहा कहीं हमें पसंद नहीं आ रहा तो फाइनली हम यहां पे आया हैं यहां पे बहुत अच्छे पिंग स्ट्रीट में लिटरली बहुत अच्छा कलेक्शन्स है फीमेल्स का एंड बच्चों का तो आप चेक आउट कर सकते हैं डेफिनीटली मैं कुछ ग्लेटर में देख रही थी बट मुझे वैसा कुछ मिला नी तो जो मिला वो भी अच्छा कलेक्शन था बट जो मेरे कुछ यह था वो नहीं मिला और जो पसंद आया उसमें बड़ा साइज नहीं था तो हमें लेना तो थाई क्योंकि यह मानते नी तो फिर हमने यही साइस ले लिया जो से पहना है बट यह है बहुत सुन्दर बट थोड़ा सा बड़ा नी मिला बस वाव तो यह दो शूज हमने वापक ले लिये थे एक जो पहन रहे हैं और एक यह ब्राउन वाला तो हमें य यह दो शूज सिया दो बैली सिया के लिए एक वो साइट में है और एक यह जो नितिश से पहना रहे हैं कपड़ों यह खुशनी होती जूटे देश के जो एकी स्माइल ला जाती है और यह इन दोनों की मस्ती चल रही है सिया को इस मसाजर से ना डन नहीं लगता बिलकुर बहुत खुश होती है जब भी से नतेशिल लगाते हैं तो मार्केट से आके बहुत ज़्यादा थक चुके है मैं तो कमर के बैंड बजी होई है अभी ने पेशनी मसाज करी है तो अभी थोड़ा बैटर फील है और दस बच चुके हैं अल्रेडी सिया के सोने का टाइम हो गया बहुत ज़्यादा परेशान भी थी अभी थोड़ा उसको देखके मसाजर है जो उसको देखके थोड़ा खेल रही है तो इसी के साथ अब इस व्लॉग को एंड करते हैं व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर, कॉमेंट जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अगर आप फर्स्टेंड चैनल पे नहारे हैं तो और बबाई गुड़नाइट बसक्राइब कल एक नियों व्लॉग में